एलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे गेहू का दलिया वो भी घर पे मिक्सी में बहुत लोग इसको रेडिमेнट लाते हैं पडी इतना आसान है कि घर पे भी बना सकते हैं और उससे हम थुली भी बनाएंगे जिसको हम नम्कीन या मीठे दलिये में भी बना सकते हैं तो चलो शुरू करते हैं, मैंने आधा कितलो इतने गेहु लिये हैं, उसको हमको अच्छे से पहले पानी में धो लेना है, जिसे मिट्टी साफ हो जाएंगी, फिर उसको सुखा देना है, जब ये अच्छे से सूख जाए, ये भी मैंने ये प्रोसेस कर लिया है, सूख जाए, तब हम तलिया बनाएंगी, तो हमको क्या करना है, इसको लेना है, मिक्सी में, आप मार्केट से जो थुली लाते हैं, क्या बता वो गिहु दूले हुए रहते हैं कि नहीं, पर हम थुली तो धो नहीं सकते, इसलिए घर पे बनाईवी थुली कभी भी बढ़िया, तो मैंने आधे ग जुरू करते हुए थोड़ी देर पीछना है, ठीक है, उससे क्या होगा, आपके गेहु के कुछ गेहु बारिक हो जाएंगे और कुछ गेहु मोटे ही रहेंगे, और कुछ गेहु एकदम बारिक हो जाएंगे, इसे पाऔर फॉर्म में, तो उसमें कोई चिंदा की बात नही वो यूज की है तो इसमें से क्या होंगा हमारा दलिया और हमारा आटा जो है वो छन जाएंगा और उपर जो रहेंगे वो रहेंगे मोटे और आधे गेहु जो जादा बड़े है वो रहेंगे उपर तो देखिए यह इस तरीके से रहें गया यही प्रोसेस अभी यह जो और हम मिक्सी में दाल देंगे और साथी में क्या दालेंगे हमारे जो बचे हुए गेहु थे वो यह देखिए यह थोड़े जाड़े है जो दलिया है उसमें थोड़ा मोटा दलिया रहता है अब यह नीचे जो आया है यह हमारा पॉफेक दलिया है तो अब यह जो गेहु थ तो रहा था उसको हम फिर से मिक्सी में दाल देंगे और बचे हुए हमारे जो गेहू थे वह भी दाल देंगे, थीक है, आपको ये प्रोसेस को फिर से दुबारा करना है, मिक्सी का, और वापस छान लेंगे इसको, और हमारा छानने के बात क्या रहेंगा, नीचे आ जाएगा दलिया और बारी हमारा आटा बन जाएगा तो यह जो बज गया इसको आप वापस से कंटिन्यू कर सकते हो मिक्सी में घुमा कर अब मैं इसको साइड में रख दे रही हो अभी यह अच्छे से चंग गया है यह थोड़ा मोटा वाला गयो है यह गयो भी नहीं है पूरा और दल नहीं या फिर आप सूजी की चलनी लीजिए या फिर आप मैदे की चलनी लीजिए कोई भी चलनी आपको लेना है और इसको छान लेना है तो नीचे क्या चला जाएंगा हमारा बारीक आटा रह जाएंगा और उपर हमारा दलिया बज जाएंगा तो देखिए बहुत आसानी से घर पे ही बढ़िया से हमारा दलिया रेड़ी है मार्केट में दलिया का रेट भी जादा रहता है और वो इतना हाइजनिक भी नहीं रहता है क्या पता उन्होंने गेव साफ किये कि नहीं ये बढ़िया से हमारे हिसाब से हमको जितना मोटा ची जितना बारिक ची उतना दलि कि आप शक्ता नहीं रहेंगी, यह आटे से बाती बहुत बढ़िया बनती एं, तो यह बन गया दलिप यह बाती का अटा, ठीक है? तो एक साथ में आपको दो टिप्स मिल गिए, दलिप बाती के लिए आटा बी बना लो, तो यह दलिप बन गया, आप हम से दलिप से थुली ब बना की देखिए अच्छा लगा तो बताईगी तो आप शुरू करते हैं नेक्स्ट यमारा थुली बनाने का तो सिंपल सी नमकीन बनाई या मीठी बनाई एज यू विश्ट मैं अभी मीठी बनाऊंगी मीठी में अब नमकीन भी बना सकते हो देड कटोरी हमने डल्या लिया ह जो हमने बनाया है उसमें मैंने अभी दो से तीन चमच हम घी लेंगे शुद्ध देशी घी में हम दल्या बनाएंगे पोस्टिक रहता है काफी गहरों में जो बुड़े इंसान रहते हैं उनकी रोजी ये दल्या बनता है या फिर कोई बिमार हो गया है तो उसके लिए बना होता है तो उसको हम अच्छे से मेडियम फ्लेम पे भून लेंगे हलकी धीमी धीमी खुच्बू आ रही है गेहु के भूनने की और थोड़ा सा गोल्डन हो गया है ये देखो दल्या तो इतना आपको भूनना इसको अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें दालेंगे मेडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी आने तक के इसको पकाएंगे अब इसको हम लगा कर पकाएंगे और जब यह पक जाएंगे हो यह देखिए अभी 3-4 सित्या के कूकर अच्छे से ठंडा हो गया है अभी हमारा दलिया रेडी है तो काफी लोग इसमें मसारे दाल सकते हैं जिसे हल्दी मिर्ची दाल के नमकीन दलिया वेजिटेबल दलिया मैंने आल्रेडी आपको बताया है ड अहुत ही स्वादिष्ट लगता है बीमार को क्या सबको पसंद आता है हाँ बीमार लोग ज़्यादा खाते इसलिए उनको कम पसंद आता है पूर इस टू यम्मी आप एक बार ट्राय कीजिए और घर पर दलिया बना के देखिए अच्छा लगा तो कमेंट कीजिए मुझे और अगर मेरी रेसीपी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए और थैंक यू फॉर वाचिंग फिर मिलेंगे ऐसे ही यूसफुल वीडियो के साथ में आपको और में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए नमकीन दलिया पोस्टी काहार का डिस्क्रिप्शन बॉ वाचिंग फिर मिलेंगे बाई